दोस्तों मेरा नाम है सचीन आप देख रहे हैं All Techs चलिए शुरू करते हैं आज हम बात करने वाले हैं हाउंड एसिस्टेंट कैसे इंस्टॉल करते हैं अपने Android फोन में जैसे कि आपके पास कोई भी Android वर्जिन हो जैसे कि मेरे पास है अभी लॉलिपोप मैं दिखा रहा हूँ आपको ये मेरे पास Android वर्जीन ये लॉलिपॉप है आप देख सकते हैं इदर और अभी मैं OPPO का फोन यूज कर रहा हूँ OPPO A37F तो चलिए शुरू करते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है आप वहां से इस एप को डाउलोड कर सकते हैं सो मैं अलरी डाउलोड कर चुका हूँ तो मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ सो माई हांड इस देर आपके फॉन में आप ध्यान रखें कि ये इंस्टॉल करने से पहले आपके अन्नों सॉर्स अन हो अदर्वाइस ये इंस्टॉल नहीं होगा एक मिनट दोस्तों ये इंस्टॉल हो रहा है दो मिनट वेट कर लेते हैं यप तक ये इंस्टॉल होता है आप इसको डाइक ली डाउनलोड कर सकते हैं । मैंने लिंक दिया हुआ है और ये बहुत ही अच्छा असिस्टन्ट है दोस्तों मैंने इसको बहुत बाढ़ रहा किया है ये आपके कॉल भी करता है आपसे नॉर्मली बाते भी करता है लेकिन पहले आपको अपनी कंट्री सेट करनी पड़ती है सेटिंग में जाके सो वो नॉर्मली हो जाता है ये टाइम ले रहा है थोड़ा ये देखे दोस्तो हो गया अभी हम ड़न पे क्लिक और हॉम पे चलके इसको लेफ्ट से कट कर देते हैं सो अब मैं हाउंड को ओपन कर रहा हूं दोस्तो हो मेरा हाउंड ओपन हो रहा है जैसे आपको ऐसा इंटरफेस में लेगा आप इधर स्टार्ट पे क्लिक करेंगे फिर कॉंटक्ट एक्सेस पे यहां पे आप चाहें तो फॉंक कॉल के लिए इस पे अल्रेडी टिक आता है दोस्तों अब कंटीनियो बस दोस्तों अब आपके पास सब कुछ सेट हो चुका है आप इसमें से अपनी सेटिंग में जाए और यहां से आप लिसन ऑन स्टार्ट भी कर सकते हैं बहुत सारे ऑपिशन्स होते हैं दोस्तो इसमें से देखिए आपको पहले अपना जीपेस अनेबल करना पड़ता है दोस्तों एक मिनट जैसे कि मैंने भी मेरा जीपेस अनेबल कर दिया तो मैं यहां पे बोल रहा हूँ अभी यह स्क्रीन रिकॉर्डर यूज कर रहा है वरना आप इसको नॉर्मल यूज कर सकते हैं बहुत अच्छा यह है सर आप इसमें फोन कर सकते हैं टेक्स्ट कर सकते हैं दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो में